सो ट्रेडर्स, इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं about Nifty and bank Nifty analysis and कुछ स्टॉक्स जो मैंने आपके लिए निकाले जो कि यूजफुल हो सकते हैं कल के ट्रेडिंग के लिए। उससे पहले आज लाइव ट्रेडिंग वाला वीडियो नहीं आया। क्यों नहीं आया? क्योंकि आज मैंने bank nifty फ्यूचर्स वगैरह में काम नहीं किया है। इसको एक बार हम लोग रिफ्रेश कर देते हैं। एक बार रिफ्रेश कर दिया हमने। आज मैंने एक्चुअली ट्रेड किया हुआ है शॉर्ट स्ट्रैडल के अंदर। यहाँ पर आपको दिख रहा होगा 39,500 कॉल एंड 39,500 का पुट। एक छोटा मोटा मैंने एडजस्टमेंट, एक्चुअली एडजस्टमेंट प्रॉपर नहीं है इसमें, स्कैल्पिंग किया हुआ था मैंने। एडजस्टमेंट प्रॉपर किया जाता है ताकि काफ़ी टाइम तक रुके रह सकूँ मैं, वैसा तो किया नहीं मैंने। और ये जो आपको ट्रेड दिख रहे हैं ये लिए थे मैंने हेजिंग के लिए। हेजिंग से मार्जिन हमको ज़्यादा क्रिएट होती है, मार्जिन ज़्यादा मिलती है, इसलिए लाइक मैंने ट्रेड लिया था इसके अंदर। बाकी का 39,500 का call and put was short straddle, आपने ऑलरेडी इसके ऊपर विद एडजस्टमेंट वाला वीडियो भी देखा हुआ है। तो कुछ ज़्यादा खास अच्छा वीडियो या आपके लिए कुछ अच्छा नॉलेजेबल चीज़ें नहीं थी, इसलिए मैंने उसका रिकॉर्ड वगैरह नहीं किया और ना ही मैंने आपके साथ वो शेयर किया हुआ है। जस्ट सिंपली मेरा यहाँ पर ट्रेड ऑलमोस्ट दो ढाई बजे के आसपास ख़त्म भी हो गया था। रिकॉर्डिंग की थी मैंने, बट वो इतना इंटरेस्टिंग या आपके कुछ खास लर्निंग के लिए वो वीडियो नहीं बन रही थी। तो I thought कि चलो आज आप का, काफ़ी लोग एनालिसिस वाले वीडियो भी मांगते रहते हैं, तो एनालिसिस वाला वीडियो और आपके साथ आज का ट्रेड डिटेल भी शेयर किया जाए। तो सबसे पहले अगर हम बात करें कल bank nifty में कैसे काम कर सकते हैं, क्या दिख रहा है as of now currently charts के ऊपर देखते हैं। तो देखिए ट्रेडर, सबसे पहले अगर हम यहाँ पर देखते हैं तो bank nifty एक सपोर्ट जोन के नियर बाय खड़ा हुआ है, तो कल बाइंग कर सकते हैं। इसका सबसे पहला रीज़न क्या है कि bank nifty सपोर्ट जोन के आसपास खड़ा हुआ है। अगर आप कंफर्टेबल लेवल्स देखते हो तो 37,800 लेवल्स को सस्टेन कर रहा है, वहीं से मार्केट बार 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 ऊपर जाने की कोशिश कर रहा है। लॉन्ग स्टोरी शॉर्ट 39,000 को सस्टेन कर रहा है और वहीं से मार्केट ऊपर जाने की कोशिश कर रहा है बार बार। ओके, तो दूसरा रीज़न क्या है यहाँ पर बाइंग करने के लिए, अगर आप आज का डेटा उठा के देखते हो तो bank nifty ने एक राउंडिंग बॉटम शेप में यहाँ पर पैटर्न बनाया हुआ है। इसके साथ ये बन रहा है हमारा हैंडल, ये बन गया हमारा cup and this is our handle जो लास्ट में क्लोज होते होते लगभग हमको यहाँ पर ब्रेकआउट दिया हुआ है। तो दो रीजन है हमारे पास यहाँ पर बाइंग करने के लिए, एक यहाँ पर सपोर्ट जोन जैसे बैठ रहा है, दूसरा राउंडिंग बॉटम बनाते हुए सपोर्ट जोन पे एक ब्रेकआउट पैटर्न बनाया हुआ है जो कि हैंडल का ब्रेकआउट पैटर्न है, कप एंड हैंडल पैटर्न। तो कल हम एंट्री कर सकते हैं, buying entry. Where will be our buying entry? 39,500। आज मैंने टेलीग्राम पे भी मैंने ये बताया था 39511, 39,511 के ऊपर ब्रेकआउट होगा, उसके ऊपर ही एक अच्छा मोमेंटम हमको देखने को मिलेगा। बट अनफॉर्चुनेटली आज वो लेवल क्रॉस हुआ ही नहीं, उसके नीचे ही मार्केट सस्टेन करता रहा। कल 39,500 को क्रॉस करता है bank nifty तो एक अच्छा मोमेंटम देखने को मिलेगा। ऑलमोस्ट 100 120 पॉइंट्स के आसपास का स्टॉप लॉस लगा सकते हैं हम। टारगेट वन क्या होगा? Target one will be this one, almost 200 points का यहाँ पर लेवल है। उसके बाद नेक्स्ट हम लोग यहाँ पर अपना टारगेट लगा सकते हैं which is somewhere around 39,900, जो कि 400 पॉइंट्स का अपना यहाँ से टारगेट बैठ रहा है। सेलिंग के लिए एज ऑफ नाउ सेटअप नहीं बैठ रहा है। क्यों ट्रेडर्स, देखिए सिंपल सा फंडा है, यहाँ पर इतना स्ट्रॉन्ग खड़ा हुआ मार्केट, इतना फॉल करने के बाद मोमेंटम आया, फिर दोबारा ट्राई किया, फिर मोमेंटम आया, यहाँ पर देखिए ट्राई किया, फिर अगेन बायर्स ने इसको पुल किया हुआ है, तो सेल करने का कोई लॉजिक नहीं बनता एट दिस लेवल। तो हम वेट करेंगे 39,500 को जैसे ब्रेक करता है 100 120 पॉइंट्स का स्टॉप लॉस नीचे का लगा के target one will be 39,700। Second target मुझे यहाँ पर दिख रहा है जो कि रेजिस्टेंस लेवल है 39,900 का, ट्रेल करते हुए हम ट्राई कर सकते हैं उसको अचीव करने के लिए। अगर हम बात करें nifty की तो देखिए ट्रेडर्स nifty आवरली चार्ट्स के ऊपर हम चेक करते हैं तो this is the major resistance level. ये आपको रेजिस्टेंस लेवल दिख रहा होगा। देखिए अगर इसको हम प्रॉपरली ड्रॉ करें तो ये है रेजिस्टेंस लेवल, इसका आज ब्रेकआउट हो चुका है। ब्रेकआउट के बाद हमको यहाँ पर दिख रहा है क्या, this was the breakout. Breakout के बाद थोड़ा ऊपर गया, अब रीटेस्ट किया है। अब रीटेस्ट करने के बाद एक अगेन अप मूव हम यहाँ से देख सकते हैं। मार्केट ये सपोर्ट सपोर्ट लेते हुए ऊपर की तरफ जा रहा है। यहाँ पर मेजर ट्रेंड लाइन का ब्रेकआउट दे चुका है, उसके बाद रीटेस्ट कर रहा है और यहाँ पर ग्रीन कैंडल बनते हुए ऊपर जाने की कोशिश कर रहा है। छोटे टाइम फ्रेम पे अगर हम लोग कंफर्म करते हैं, मतलब 15 मिनट चार्ट के ऊपर, तो देखिए कहीं ना कहीं यहाँ पर एक ब्रेकआउट जैसे पैटर्न भी बना हुआ है। तो हम ट्रेड ले सकते हैं कल nifty के nifty के इसमें 18,080 के ऊपर, 18,080 के ऊपर हम ट्रेड ले सकते हैं। स्टॉप लॉस समवेयर अराउंड 18,000 के नियर बाय रखेंगे, उससे बड़ा स्टॉप लॉस नहीं रखेंगे। या चाहिए तो 18,010 का हम लोग स्टॉप लॉस रख सकते हैं ये लेवल से, इससे ज़्यादा स्टॉप लॉस नहीं, क्योंकि अगर वो ट्रिगर कर दिया तो मतलब कहीं ना कहीं यहाँ पर लोगों के जो स्टॉप लॉस हैं वो हिट होंगे और नीचे वाले फिर हिट होते जाएंगे। 18,080 के ऊपर हम ट्रेड लेंगे। यहाँ पर स्टॉप लॉस हम रखेंगे 18,010 का, 70 टू 80 पॉइंट्स का मैक्सिमम स्टॉप लॉस रहेगा। टारगेट वन क्या होगा? टारगेट वन देखिए ये है रेजिस्टेंस, बहुत ज़्यादा ऊपर है, डायरेक्टली ये प्लान नहीं करेंगे, धीरे धीरे ट्रेल करते हुए चलेंगे। इसके पहले देखिए ये एक रेजिस्टेंस है, उसके बाद देखिए फिर ये एक रेजिस्टेंस है। जो अल्टीमेट 15 मिनट के चार्ट पे अगर हम लोग डिस्कस करें तो अल्टीमेट टारगेट क्या निकल के आता है? अल्टीमेट टारगेट निकल के आता है यहाँ से लगभग लगभग हमारे एंट्री के बाद 220 पॉइंट ऊपर, दैट इज 18,300 का ये है हो गया अल्टीमेट टारगेट। तो हम इसको कैसे अचीव कर सकते हैं? अचीव कर सकते हैं बाय ट्रेलिंग। ट्रेल कैसा करेंगे हम लोग? जैसे ही अपना 18,000 लेट्स से 120 के आसपास आ गया, 40 पॉइंट्स हम लोग ने यहाँ पर कमाया, स्टॉप लॉस ट्रेल करना स्टार्ट कर दिया। 18,010 का स्टॉप लॉस है, उसको ट्रेल करते हुए 18,050 पे लेके आए। जैसे ही और ऊपर चले गए हम लोग, लेट्स से फॉर एग्जांपल हम लोग ने 18,200 वाला लेवल रीच कर लिया, कॉस्ट के ऊपर 18,120 के आसपास हम लोगों ने अपना स्टॉप लॉस ट्रेल कर दिया। उसके बाद नेक्स्ट 18,250 को क्रॉस किया तो हम लोगों ने और ट्रेल किया। तो ऐसे करते हुए अल्टीमेट टारगेट्स को अचीव करते हैं। 18,300 बोल दिया मैंने तो इसका मतलब ये नहीं है कि 18,080 पे आपने बाय किया, आप विदाउट ट्रेलिंग आप बस ये टारगेट के लिए बैठे हो और ये स्टॉप लॉस लेके बैठे हो। आर आर रेशो बहुत अच्छा बैठ रहा है, बट ट्रेड लेने से पहले भी एफर्ट्स डालने पड़ते हैं, सिस्टम को ढूँढने के लिए, सेटअप्स को ढूँढने के लिए। ट्रेड चल रहा है तभी भी एफर्ट्स डालने पड़ते हैं, मार्केट को कंटिन्यूस ट्रैक करते रहना है। जैसे ही हम लोग का सिस्टम लाइक हम लोग के हिसाब से ट्रेड चलता रहेगा, हमको ट्रेल करते हुए ऊपर की तरफ जाना है। ओके, स्टॉक्स की अगर हम बात करें तो सबसे पहले Tata Motors, Tata motor traders देखिए डेली चार्ट पे उसने एक ब्रेकआउट दिया हुआ है। यहाँ पर आपको वॉल्यूम में भी इंक्रीमेंट दिख रहा होगा। यहाँ पर मार्केट ऊपर गया, कुछ टाइम तक होल्ड किया यहाँ पर, अब वहाँ से वो ऊपर निकलने की कोशिश कर रहा है, ब्रेकआउट दे रहा है। छोटे टाइम फ्रेम पे अगर हम लोग आते हैं यहाँ पर थर्टी मिनट्स के चार्ट के ऊपर, तो देखिए ट्रेडर्स इसने क्लियरली एक एंगल बनाया हुआ है। This is the angle, ये लेवल्स पे जहाँ पर हमको ब्रेकआउट का वेट करना है। इसके साथ थर्ड कंफर्मेशन क्या है, अगर हम लोग इसका recent bottom, this is the recent bottom to top लगा के देखते हैं तो 23.6% के आसपास खड़ा हुआ है। तो कल हमको क्या करना है, कल जस्ट हमको वेट करना है इस ब्रेकआउट का, ताकि हमारा ये बाइंग वाला जो थिंकिंग है उसको कॉन्फिडेंट ले, हम लोग यहाँ पर कॉन्फिडेंटली ले, तो हम लोग हमारा एंट्री हो सकता है यहाँ पर 513 के ऊपर, जहाँ पर हमको ब्रेकआउट मिलेगा। स्टॉप लॉस लगाना है, छोटा सा स्टॉप लॉस रहेगा, फाइव टू सिक्स पॉइंट का हम स्टॉप लॉस लगा सकते हैं, 508 के नीचे का स्टॉप लॉस होगा। फर्स्ट टारगेट हम प्लान कर सकते हैं 521 जो कि आज का टॉप था। इसके बाद हम ट्रेल करते हुए ऊपर का हम प्लान कर सकते हैं one ratio two, one ratio three के आसपास का। Okay, I hope you understood the point. तीन रीजन से हमको ट्रेड करने के लिए बाइंग साइड टाटा मोटर्स के लिए डेली चार्ट पे ब्रेकआउट, दूसरा रीजन फिबोनाची का 23.6% का सपोर्ट, तीसरा 513 को क्रॉस करेगा, ब्रेकआउट आएगा यहाँ पर, that will be the third reason. 513 के आसपास एंट्री, 508 के नीचे का stop loss, target one will be 521, target two one ratio two के हिसाब से, वन रेशो थ्री के हिसाब से हम लगा सकते हैं एक बार अचीव करने के बाद ये। नेक्स्ट अगर हम बात करें मारुति, देखिए ट्रेडर्स मारुति डेली चार्ट पे उसने क्या किया है, एक ये टॉप बनाया, फिर उसने बाद डिप लगाया उसने, फिर अगेन ये टॉप, तो कहीं ना कहीं एक एम पैटर्न बोलिए, डबल टॉप पैटर्न बोलिए, यहाँ पर मार्केट इसने मारुति ने बनाया हुआ है। छोटे टाइम फ्रेम पे अगर हम लोग आते हैं मारुति के चार्ट के ऊपर, लेट्स से फॉर एग्जांपल 15 मिनट के चार्ट के ऊपर आते हैं, तो देखिए यहाँ पर सबसे पहले नोटिस करने वाली चीज़ ये है कि ये है रेजिस्टेंस वाली ट्रेंड लाइन, तो ये है रेजिस्टेंस, रेजिस्टेंस एंड रेजिस्टेंस, जहाँ से मार्केट रिजेक्ट हो रहा है, यहाँ से रिजेक्ट हुआ, ये भी रिजेक्शन जोन है। अब अगेन सेम वही लेवल्स के आसपास मारुति आके खड़ा हुआ है। So what we will do, smart tech करना है, डायरेक्टली यहाँ पर शॉर्ट नहीं करेंगे, हम वेट करेंगे सेलर्स यहाँ पर एक्टिव है या नहीं है। वो कैसे पता कर सकते हैं, हम पता करेंगे with this small trend line breakdown. Breakdown कौन से लेवल्स के आसपास होगा, ब्रेकडाउन होगा आपका लगभग 7560 के नीचे। जैसे ही 7560 के नीचे यहाँ पर वॉल्यूम में इंक्रीमेंट आता है, 7560 ब्रेक करता है, कल शॉर्ट कर सकते हैं। 20 टू 30 पॉइंट्स का स्टॉप लॉस 7590 के ऊपर का स्टॉप लॉस रख देंगे, क्योंकि ये ट्रेंड लाइन का रिजेक्शन है यहाँ पर। और टारगेट दे सकते हैं क्या, target one will be this zone traders.
ये वाला zone which is somewhere around यहाँ से लगभग लगभग 80 टू 90 पॉइंट्स, मतलब वन रेशो थ्री के आसपास का टारगेट बता रहा हूँ मैं डायरेक्टली, क्योंकि अचीव कर सकता है। रिजेक्शन है, जैसे ही रिजेक्शन जोन के आसपास आ रहा है एक अच्छा मोमेंटम दिख रहा है, यहाँ पर भी अच्छा मोमेंटम, तो यहाँ पर भी हम एक्सपेक्ट कर सकते हैं एक अच्छा मोमेंटम आ सकता है अगर कल 7560 को मारुति ब्रेक करता है। With the risk of 30 rupees we can easily achieve one ratio three at this level. I hope you understood the point कि आज लॉजिक क्या थे, आज के <clears throat> लॉजिक क्या था आज का जो मैंने ट्रेड किया हुआ है, प्लस जो कल आपको जो ट्रेड करना है उसके पीछे के लॉजिक्स क्या है और आपको कहाँ स्टॉप लॉस एंड टारगेट लगाना है। ऐसे वीडियोस अच्छे लगते हैं तो लाइक ज़रूर कर दीजिए, 5000 लाइक्स का हम लोग एम करते हैं, तो ऐसे वीडियोस में आपके लिए time to time time to time देखो दिन में दो वीडियोस एक साथ पोस्ट करना, बीच में मैंने ट्राई किया था बट बहुत ज़्यादा हेक्टिक हो जाता है, दो एक एक, एक अलग इंट्राडे ट्रेडिंग वाला फिर ये करने वाला, तो बहुत ज़्यादा इसको एडिटिंग वगैरह ये करना तो बहुत ज़्यादा हेडेक हो जाता है ये, इसलिए मैं बीच में पॉज कर दिया था मैंने डालना, क्योंकि लाइव ट्रेडिंग वाले वीडियोस कंटिन्यूस आ रहे थे। तो कभी कभार ऐसे मैं डालते रहूँगा, अगर आपको इसे पसंद आते हैं लाइक्स कर दो, 5000 लाइक्स कर दो, हम लोग एम रखते हैं 5000 लाइक्स का, अगर आपको पसंद है तो लाइक कर दो आप, तो ऐसे वीडियोस मैं आपके लिए ज़रूर लाते रहूँगा। Thanks for watching, will see you in the next video.